दोस्तों कल है 26 नवंबर, यानी कि micromax की तरफ से आने वाला budget smartphone micromax in 1b का कल पहला सेल होने वाला है। तो सेल में जाने से पहले इस वीडियो को पूरा देखेगा, क्योंकि हमारे पास इस सेम बजट में बहुत सारे स्मार्टफोन अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पे सभी को कंपेरिजन करके बताने वाला हूँ कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट, आपके बजट में फिट बैठने वाला है। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। वीडियो देख के आपको मुझे पूरा उम्मीद है कि इन्फॉर्मेशन मिलेगा आपको, एंड कहीं ना कहीं आप डिसाइड करने में करें करने में आपको हेल्प मिलेगा कि कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर सबसे पहले बात करूँ प्राइस के बारे में, तो यहाँ पे चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ में आता है, स्टॉक एंड्रॉइड वाला। मैं यहाँ पे एंड्रॉइड गो की बात नहीं कर रहा हूँ, स्टॉक एंड्रॉइड जो वर्जन में आता है वो सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आता है, यानी आठ हज़ार में आता है। इसको कम्पीट करने वाला अगर कोई दूसरा स्मार्टफोन है तो Realme C3 है, साथ में आपको Infinix smart 4 plus भी सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे आता है। सैमसंग का galaxy M01 वो भी आपको सेम सात साढ़े सात हज़ार के आसपास में आता है। एंड दोस्तों एक और स्मार्टफोन है जो कि यहाँ पे पोको से, से Poco c3, वो भी सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आता है। तो मैं सारे स्मार्टफोन का डिटेल आपको बताऊंगा। डिटेल देखने के बाद आपको मुझे पूरा उम्मीद है कि आप कहीं ना कहीं डिसाइड कर सकते हैं आपको कौन सा स्मार्टफोन परचेस करना चाहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अगर बात करूँ micromax in 1b के फिजिकल ओवरव्यू की या बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन के बारे में, तो यहाँ पे आपको फ्रंट साइड में मिलता है dew drop mini drop notch के साथ में आता है, एच डी प्लस डिस्प्ले है। रियर साइड में आपको डुअल कैमरा का सेटअप मिलता है, साथ में आपको एलईडी फ्लैश है एंड फिंगर फिजिकल फिंगरप्रिंट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर बात करूँ डिस्प्ले के साइज के बारे में, तो micromax in 1b का जो डिस्प्ले साइज है वो आपको 6.52 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, मिनी ड्रॉप के साथ में आता है। एंड दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करूं तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक का हीलियो जी थर्टी फाइव के साथ में आता है, साथ में चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज है। स्टोरेज का आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं, जिसमें आप micro micro S D card लगा के, क्योंकि इसमें आपको dedicated micro S D card slot का ऑप्शन देखने को मिलता है, नहीं ट्रिपल कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं साथ में, जो कि अच्छी बात है। अगर बात करूँ बैटरीज के बारे में, बैटरी के बारे में, तो फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिलेगी, साथ में आपको यूएसबी टाइप सी का charging, USB type tip type C का चार्जिंग केबल मिलेगा, साथ में तीन वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। अगर बात करूँ कैमरे के बारे में, तो रियर साइड में आपको डुअल रियर कैमरा का सेटअप मिलता है, जिसमें प्राइमरी कैमरा आपको थर्टीन मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा प्लस दो मेगापिक्सल का आपको secondary camera and depth sensor camera देखने को मिल जाता है। साथ में सेल्फी की बात करूँ तो एट मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। अगर बात करूँ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो यहाँ आपको यहाँ पे आपको प्योर स्टॉक एंड्रॉयड मिलता है, आपको कोई भी ब्लोटवेयर या कोई भी होम यूआई वगैरह नहीं मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपका स्मार्टफोन जो काफ़ी स्मूथ चलेगा। उसके बाद मैं यहाँ पे बात करूँ Realme C3 के बारे में, तो ये तीन जी बी रैम बत्तीस जी बी स्टोरेज के साथ में हाथ में आता है। रैम भी कम है, स्टोरेज भी कम है, और यहाँ पे फिजिकल फिंगरप्रिंट भी आपको देखने को नहीं मिलेगा रियर साइड में, लेकिन फेस अनलॉक का सपोर्ट देखने को मिलेगा। रियर साइड में डुअल रियर कैमरा का सपोर्ट मिलेगा। सामने की तरफ में आपको सेम मिनी ड्रॉप डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करूँ डिस्प्ले के साइज के बारे में, तो यहाँ पे आपको 6.52 इंच का H D plus mini drop display देखने को मिलता है। एंड दोस्तों इसमें आपको three G B RAM thirty two G B storage मिलता है, साथ में स्टोरेज का आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं, माइक्रो एस डी कार्ड लगा के ट्रिपल कार्ड का स्लॉट आपको देखने को मिल जाता है। इसमें भी आपको फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिलेगी, आपको फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा।
अगर बात करूँ कैमरे के बारे में तो यहाँ पे डुअल रियर कैमरा है, 12 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा प्लस 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर कैमरा मिलता है। साथ में आपको यहाँ पे 5 मेगापिक्सल का सिंगल सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिलता है। ओएस की बात करूँ तो यहाँ पे Realme UI पे बेस्ड है, एंड्रॉयड 10 पे बेस्ड को वर्क करेगा, यानी कि आपको यहाँ पे ब्लोट वगैरह देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पे होम यूआई पे वर्क करता है। रियलमी खुद के यूआई पे यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉयड का फीचर आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज के साथ में सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे इसका प्राइस पड़ता है। दोस्तों उसके बाद बात करता हूँ तो Infinix smart 4 plus, ये भी आपको सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी कि आठ हज़ार में पड़ता है। तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज के साथ में आता है। सेम आपको नोट वन की तरह रियर साइड में dual rear camera, physical fingerprint का सपोर्ट मिलता है। सामने की तरफ आपको ड्यू ड्रॉप नॉच के साथ में डिस्प्ले आता है, डिस्प्ले मिलेगा। अगर बात करूँ डिस्प्ले के साइज के बारे में तो डिस्प्ले का साइज थोड़ा सा बड़ा है, 6.82 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, जिसमें आप मूवी देखना या वीडियो देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा व्यू आपको अच्छा नजर आएगा, क्योंकि बड़ा डिस्प्ले है तो थोड़ा सा आपको अच्छा यहाँ पे बेटर फील आएगा ही आएगा। अगर बात करूँ परफॉर्मेंस के बारे में तो परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा डाउन है अगर इन कंपेरिजन में करूँ, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलता है मीडियाटेक हीलियो ए ट्वेंटी फाइव जो कि ऑक्टा बेस्ड है एंड तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज मिलेगा। स्टोरेज को आप एक्सपेंड कर सकते हैं ट्रिपल कार्ड स्लॉट के साथ में, और बिग बैटरी यानी सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। दो तीन दिन तक आप आराम से बैटरी इसको चला ही लेंगे। अगर बात करें कैमरा के बारे में तो यहाँ पे आपको यहाँ पे डुअल रियर का मिलता है, जिसमें प्राइमरी कैमरा सेंसर 13 मेगापिक्सल का मिलता है, जो सेकेंडरी है वो मेगापिक्सल नहीं बताया गया है, बस ए आई कैमरा बताया गया है, मतलब डेप्थ सेंसर कैमरा या फिर आपको ए आई कलर करेक्शन के लिए कैमरा यहाँ पे सेंसर यूज या लो लाइट सेंसर यूज करने करके आपको दिया गया होगा। एंड सेल्फी कैमरे की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 8 मेगापिक्सल का ए आई सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। यहाँ पे Infinix खुद के यूआई पे बेस्ट है, जो एंड्रॉइड 10 पे बेस्ट है, वर्क करता है आपको। ये भी आपको तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज के साथ में सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी आठ हज़ार में आता है। दोस्तों उसके बाद बात करता हूँ Poco c3 के बारे में। ये भी तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज के साथ में आता है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। अगर बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन की बात करूँ तो डिज़ाइन वगैरह लगभग सेम ही है आपको, लेकिन यहाँ पे ट्रिपल रियर कैमरा का सपोर्ट मिलता है, सामने मिनी ड्रॉप का डिस्प्ले देखने को मिलता है। डिस्प्ले की साइज की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 6.53 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगा, मिनी ड्रॉप डिस्प्ले है, नॉच के साथ में आता है। एंड परफॉर्मेंस की बात करूँ तो इसमें भी आपको MediaTek Helio G thirty five octa core based है, चिपसेट देखने को मिलेगा। तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज के साथ में आता है। स्टोरेज को एक्सपेंड कर सकते हैं, जिसके लिए आपको माइक्रो एसडी कार्ड का यूज़ कर सकते हैं। ट्रिपल कार्ड यानी डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड के लिए स्लॉट यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ में आपको फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिलती है एंड आपको यहाँ पे चार्जिंग भी मिल जाता है। अगर बात करूँ कैमरास के बारे में तो यहाँ पे ट्रिपल गियर कैमरा है, जिसमें प्राइमरी कैमरा आपको यहाँ पे थर्टीन मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर प्लस दो मेगा पिक्सल का आपको प्लस दो मेगा पिक्सल का आपको डेप्थ सेंसिंग कैमरा और माइक्रो सेंसर कैमरा देखने को मिल जाता है। साथ में अगर सेल्फी कैमरे की बात करूं, 5 मेगापिक्सल का सिंगल सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाता है। ये MIUI 11 पे बेस्ड है, जो कि एंड्रॉयड 10 पे बेस्ट वर्क करता है। इसका प्राइस आपको तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज के साथ में सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आ जाता है।
दोस्तों उसके बाद बात करें तो सैमसंग का भी, अगर आप सैमसंग के फ़ैन है तो आपके लिए भी एक स्मार्टफोन है सेम बजट के लिए, जो आपको Samsung Galaxy M zero one आता है, बजट में स्मार्टफोन आता है एंड ठीक ठाक आपको स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है। अगर बात करो बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन के बारे में तो इसमें आपको डुअल डुअल रियर कैमरा है, सामने में आपको मिनी ड्रॉप डिस्प्ले देखने को मिलता है। डिस्प्ले की साइज़ की बात करूँ तो फाइव सेवन इंच का फाइव पॉइंट सेवन इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है। इसमें आपको परफॉर्मेंस की बात करूँ तो स्नैपड्रैगन का फोर थर्टी नाइन वाला चिपसेट ऑक्टो बेस्ड है, वो आपको देखने को मिलता है। साथ में आपको three G B RAM, thirty two G B storage मिलता है। स्टोरेज को आप एक्सपेंड कर सकते हैं पाँच सौ बारह जी बी तक का आपको ट्रिपल कार्ड का स्लॉट इसमें भी आपको देखने को मिलता है। साथ में कैमरा की बात करूँ तो यहाँ पे कैमरा में आपको dual camera, dual rear camera, thirteen megapixel का प्राइमरी कैमरा प्लस दो मेगापिक्सल का आपको depth sensing camera and five megapixel का आपको यहाँ पे selfie camera, single selfie shooter आपको देखने को मिल जाता है। अगर बात करूँ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में तो यहाँ पे आपको सैमसंग गैलेक्सी you आई का खुद का होम you I run करता है, जो कि बेस्ड ऑन एंड्रॉयड टेन पे चलता है। इसका प्राइस की बात करूं तो ये आपको सात हज़ार चार सौ निन्यानवे मिलेगा, तीन जी बी रैम बत्तीस जी बी स्टोरेज साथ में सात हज़ार चार सौ निन्यानवे इसका प्राइस पड़ने वाला है। अब आते हैं कंक्लूजन के बारे में कि कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है। हालांकि मैंने सारा चीज़ आपको बता दिया, आप खुद से डिसाइड कर सकते हैं, फिर भी मैं आपको डिस्प्ले में बता दे रहा हूँ एंड दोस्तों बता दे रहा हूँ कि कौन सा स्मार्टफोन आपके बजट में फिट बैठता है। दोस्तों अगर बात करूँ कंक्लूजन के बारे में तो सिर्फ बड़ा बैटरी यानी सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी, बड़ा डिस्प्ले सिक्स पॉइंट एट टू का एच डिस्प्ले चाहिए तो आप Infinix smart four plus की तरफ जा सकते हैं, वरना आप इसको लीव कर सकते हैं। Samsung Galaxy M zero one को भी लीव कर सकते हैं क्योंकि ये आपको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब बात है Realme C three, Poco C three और आपको यहाँ पे note sorry Micromax in one B. But यहाँ पे plus point Micromax in one B में ये है कि आपको four G B RAM sixty four G B storage मिलता है। पोको सी थ्री में प्लस पॉइंट ये है कि आपको ट्रिपल कैमरा स्लॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है। फिजिकल फिंगरप्रिंट आपको दोनों में नोट वन में सॉरी इन वन बी बी में भी एंड यहाँ पे आपको पोको सी थ्री में भी मिलता है, बट यहाँ पे रियलमी सी थ्री में देखने को नहीं मिलता। तो यहाँ पे रियलमी सी थ्री को भी साइड कर देते हैं। अब आता है यहाँ पे अगर बड़ा बैटरी, अगर सॉरी बड़ा स्टोरेज चाहिए यानी कि रैम और स्टोरेज बढ़िया चाहिए, आप इन वन बी देख सकते हैं, या फिर कैमरा ज़्यादा चाहिए, ट्रिपल कैमरा चाहिए तो पोको सी थ्री के देख सकते हैं। ये डिसाइड करना आपके ऊपर है। मेरा काम है आपको सारे चीज़ के बारे में डिफरेंस बताने कि इसमें क्या मिलता है नहीं मिलता, जो कि मैंने मुझे उम्मीद है अच्छे से मैंने बताया है और मुझे उम्मीद है वीडियो भी आपको जरूर पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।